नमस्कार, Capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। राहुल गांधी आरोप तो लगाने में देर नहीं करते, पर जब बात सबूत दिखाने की आती है तो गायब हो जाते हैं। पर इसका अब नतीजा ये निकल रहा है कि राहुल गांधी कानूनी लड़ाई में बुरे फंस चुके हैं। एक और नई मुसीबत राहुल गांधी की गले पड़ गई है। RSS की तुलना मिस्र के प्रतिबंधित वामपंथी संगठन मुस्लिम ब्रदरहुड से करने पर राहुल गांधी पर कानून का हंटर चला है। इस मामले को लेकर आज कोर्ट में सुनवाई भी हुई। RSS पर लगाए गए आरोपों के सबूत मांगे गए, तो वहीं दूसरी तरफ सभी की निगाहें इस बात पर टिकी रही कि आज राहुल गांधी मोदी सरनेम मामले में सूरत कोर्ट से मिले झटके के बाद हाईकोर्ट में अपील करेंगे। पर इसको लेकर भी सस्पेंस बरकरार है, क्योंकि सिर्फ दो दिन बचे हैं। अगर कोर्ट नहीं गए तो गिरफ्तारी पक्की है। तो आज राहुल गांधी के कानूनी पचड़ों पर बढ़ती मुसीबत पर ही चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
ये कौन सी नई मुसीबत राहुल गांधी के गले पड़ गई है?
देखिए, ये मुसीबत एक एक करके सामने आएगी, क्योंकि लंदन में जो उन्होंने देश विरोधी बातें कही है, संघ के खिलाफ कही है, भारत के संवैधानिक संस्थानों के खिलाफ कही है, वो उसके मामले में अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग केस दर्ज हुए हैं। एक केस तो दर्ज इसी बात पर हुआ है कि राहुल गांधी ने जिस तरीके से लंदन में बात कही है देश के खिलाफ, संवैधानिक संस्थानों के खिलाफ, उस आधार पर इन पर देशद्रोह का मामला चलना चाहिए। ये अलग मामला है। इसमें संघ के बारे में राहुल गांधी ने जो बात कही थी उस मामले में सुनवाई हुई और सुनवाई के दौरान ये कहा गया कि राहुल गांधी ने जो बातें कही है उसके सबूत कौन-कौन से हैं वो पेश करें, उसके बाद एक्शन लिया जाएगा। अब राहुल गांधी ने क्या कहा था? राहुल गांधी ने संघ की तुलना मुस्लिम ब्रदरहुड से की थी। मुस्लिम ब्रदरहुड एक प्रतिबंधित संगठन है जो मिस्र के अंदर प्रतिबंध लगा दिया गया है जिसके ऊपर, यानी कि मुस्लिम ब्रदरहुड सिर्फ मिस्र के लेवल पर नहीं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यह माना जाता है कि इसका आतंकी कनेक्शन है, क्योंकि मुसलमानों को बरगलाकर पूरे दुनिया के मुसलमानों को इकट्ठा होने की बात करके अलग-अलग देशों में ये संगठन है जो आतंकवाद परोसता है। अब उस आतंकी संगठन से आप तुलना कर रहे हैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ एक बड़ा संगठन है और यहां पर वो कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन माना जाता है, सांस्कृतिक संगठन है और सांस्कृतिक संगठन में उसके राजनीतिक विंग जो परोक्ष रूप से माना जाता है, कभी भी सीधा संबंध न भारतीय जनता पार्टी और RSS के बीच है और न ही RSS के जो दूसरे पेरेंट्स ऑर्गेनाइजेशन, अगर RSS को माने तो सब्सिडियरी ऑर्गेनाइजेशन है, उसके साथ भी सीधा लिंक नहीं है। लेकिन संघ का पूरा का पूरा काम जो है वो कानूनी तरीके से चलता है, चाहे शाखाएं लगाने की बात हो, इनके पदाधिकारियों की बात हो, बात यहां पर हिंदू संस्कृति की हो जिसके डेवलपमेंट के लिए काम करता है। कोई भी आरोप ऐसा नहीं है जिसके आधार पर आप कह सकते हैं कि ये संगठन एक खतरनाक संस्था है जो देश में आतंक फैलाता है। अब उस आधार पर सबूत मांगने की बात हुई है, यानी कि सीजेएम के अदालत ने कहा है कि इसके सबूत क्या-क्या हैं, अगर ऐसा बोला गया है तो आप एविडेंस दीजिए। अब एविडेंस कहां से आएगा? एविडेंस उसी बात से आएगा क्योंकि जिन्होंने केस दायर किया है उन्होंने भी कहा है कि हमने मीडिया में एक खबर देखी, टीवी चैनल में एक खबर देखी, अखबारों में पढ़ा। अब वो सारे जो सबूत हैं वो इकट्ठा करके उन्हें दिया जाएगा और उसके बाद राहुल गांधी को समन भेजा जाएगा कि आप आकर ये बताएं कि आपने ये जो बयान दिया वो किस आधार पर दिया, आपके पास कौन से सबूत हैं जिसके आधार पर आपने संघ की तुलना Muslim Brotherhood से की, क्योंकि ये मामला सबूतों का है और सबूतों के आधार पर जो पहली सुनवाई हुई है उसमें तो ऐसा लग रहा है कि ये सामान्य प्रक्रिया है, लेकिन जिस त-, जैसे ही ये कानूनी प्रक्रिया आगे बढ़ेगी राहुल गांधी की मुसीबत बढ़ने वाली है, क्योंकि ये मामला अगर पिछले मामले से देखें जिसमें दो साल की सजा हुई है, उस मामले में क्या हुआ था, कोलार में राहुल गांधी ने मोदी सरनेम के लिए बोला कि सारे जो चोर हैं उसका सरनेम मोदी क्यों होता है। उसमें भी सूरत के जो निचली अदालत है उसमें मामला दर्ज किया गया। मामला दर्ज करने के बाद सबूतों का दौर शुरू हुआ। कहा गया कि आप इसके सारे एविडेंस दें। एविडेंस में क्या था? पेन ड्राइव थे, मीडिया के वो कटिंग थे जो अखबारों में छपे थे, उसके साथ-साथ भाषण के जो उस रिकॉर्डिंग थे जो टीवी चैनलों पर चले थे। ये सारा जब एविडेंस दिया गया उसी के आधार पर सुनवाई शुरू हुई और फिर राहुल गांधी अपने आप को डिफेंड नहीं कर पाए।
बिल्कुल डिफेंड तो नहीं कर पाए, लेकिन अब तो बस दो दिन का वक्त बचा है। आज खबरें थी कि हाईकोर्ट जाएंगे, लेकिन अभी तक क्यों नहीं गए?
इस मामले में राहुल गांधी की पूरी टीम और कांग्रेस शुरू से ही कंफ्यूज रही है। जब लोअर कोर्ट ने फैसला सुनाया था और दो साल की सजा दी, तीस दिन का समय दिया कि तीस दिन तक आपको समय है, अपर जुडिशियरी में जाकर आप अपील दायर करें। लेकिन कांग्रेस उस समय भी कंफ्यूज थी कि अब हम इसका फायदा राजनीतिक तरीके से कैसे उठाएं, और उसी फायदे के चक्कर में ग्यारह दिन का समय कांग्रेस ने ले लिया सेशन कोर्ट में जाने के लिए, क्योंकि कांग्रेस को यह भरोसा लग रहा था कि लोअर कोर्ट में जो फैसला हुआ है, जैसे ही हम सेशन कोर्ट में जाएंगे उस कन्विक्शन के ऊपर स्टे लग जाएगा। इनके पास वकीलों की फौज है, लेकिन उस वकीलों की फौज ने भी ये नहीं बताया कि हमको दलीलें किस ओर ले जानी चाहिए, आपको बचाने के लिए या फिर मोदी को बदनाम करने के लिए। ये दो अलग-अलग तरीके हैं और इन लोगों ने जो दलीलें पेश की वो सारी की सारी दलीलें जो थी वो मोदी को बदनाम करने वाली थी कि हमें जानबूझकर फंसाया जा रहा है, ये सजा दो साल की इसलिए दी गई है, मतलब क्रिमिनल डिफेमेशन में मैक्सिमम पनिशमेंट की जो बात है वो मैक्सिमम पनिशमेंट दिया गया है इसलिए दो साल की, क्योंकि हमें दो साल की सजा मिलने के बाद लोकसभा की सदस्यता हमारी खत्म हो जाएगी, हमें घर खाली करना पड़ेगा। यानी कि आप कहीं ना कहीं घुमा के एक पॉलिटिकल एजेंडे पे चल रहे हो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ बोलने की सजा हमें दी जा रही है और कोर्ट पे सवाल उठाया। सेशन कोर्ट ने भी वही काम किया और जो इनकी दलीलें थी उसके आधार पर बोला कि आप ये साबित नहीं कर पाए अभी तक कि आपके कन्विक्शन पर स्टे क्यों लगाया जाए। अगर स्टे नहीं लगाया जाएगा तो उससे क्या समस्याएं आएगी, इस बात के लिए आपके पास कोई दलील नहीं है। अब उसके बाद फिर कांग्रेस कंफ्यूज हो गई है। कांग्रेस ने कल ही बोला था कि जिस तरीके से अभी सेशन कोर्ट का फैसला आया है उसके बाद हम Supreme Court तक जाएंगे, यानी पहले High Court जाएंगे उसके बाद Supreme Court जाएंगे।
लेकिन कब जाएंगे? वक्त की तो बहुत कमी है। कानून व्यवस्था की बात होती है तो गांधी परिवार क्या उससे ऊपर है?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि ये लोग कंफ्यूज इस बात के लिए हैं कि अगर सेशन कोर्ट ने कन्विक्शन पर स्टे नहीं लगाया, High Court में जाएंगे तो हमें High Court से राहत मिलेगी कि नहीं, इस पर भी अभी मंथन चल रहा है, क्योंकि इन लोगों को लग रहा है कि High Court में हमारी सेटिंग उस स्तर की नहीं है और High Court के जो मामले वहां पर आए थे पिछली बार, जो नरन भाई कछाड़िया का मामला आया था, उसमें भी Gujarat High Court ने उन्हें राहत नहीं दी थी। सीधे वो Supreme Court से स्टे लेकर गए थे। कन्विक्शन पर जो स्टे मिला था वो Supreme Court से मिला था, जबकि Gujarat High Court ने बेल दे दिया था। और दूसरी बात यह भी कर दिया था कि सेंटेंस को सस्पेंड कर दिया था कि आगे सुनवाई तक सस्पेंड रहेगा, लेकिन स्टे नहीं लगाया गया था। अब कांग्रेस के अंदर जो चर्चा चल रही है इस बात को लेकर है कि High Court जाएं या फिर सीधे अब Supreme Court जाएं। Supreme Court में तो इन लोगों के लिए अलग ही व्यवस्था है। ये 12 बजे रात को भी जज साहब का दरवाजा खटखटाएंगे, अपील करेंगे और हो सकता है कि घर के अंदर से ही इनका बेल भी मंजूर हो जाए और साथ ही कन्विक्शन पर स्टे भी लग जाए।
लेकिन इस पूरी प्रक्रिया को समझना बहुत कंफ्यूजन भरा है, क्योंकि स्टार्टिंग में वो सेशन कोर्ट गए, वो भी दस दिन के बाद गए, घर खाली करने का नोटिस मिला तो क्या राहुल गांधी को पहले से ही पता था कि नहीं राहत नहीं मिलेगी कोर्ट से, उन्होंने घर भी खाली कर दिया और अभी तक ना वो High Court गए हैं ना Supreme Court गए हैं, वक्त की कमी है, तो क्या चाहती है आखिरकार कांग्रेस?
कांग्रेस एक एक दिन का पॉलिटिकली इस्तेमाल करना चाहती है। कांग्रेस चाहती है कि अगर कन्विक्शन पर स्टे अगले दिन लग जाता तो राहुल गांधी की सांसदी नहीं जाती, इनको घर खाली करने का मौका नहीं मिलता। और ये चाहते हैं कि किसी तरीके से राहुल गांधी को लाइमलाइट में रखें और हर, हर व्यक्ति जो कांग्रेस का सपोर्टर है या जो कांग्रेस के प्रति थोड़ा कंफ्यूज है कि सपोर्ट करें या सपोर्ट ना करें, क्योंकि कंफ्यूज्ड वोटर जो होते हैं उसको किसी भी तरीके से अपने साथ लाया जा सकता है। और कांग्रेस की स्ट्रेटजी यही रही कि एक एक दिन का इस्तेमाल ऐसे करो कि 30 दिन के अंदर राहुल गांधी राजनीति के केंद्र में आ जाएं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चुनौती देने वाले बन जाएं और अंत में तो सुप्रीम कोर्ट है ही जहां पर हमें राहत मिलने की पूरी की पूरी लगभग गारंटी है। इसीलिए ये लोग पॉलिटिकल इस्तेमाल लीगल मामलों में करते रहे और यही कारण है कि अभी तक कांग्रेस ये सोच रही है कि सुप्रीम कोर्ट जाएं या हाई कोर्ट जाएं। हाई कोर्ट अगर जाना होगा तो उसका भी इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे कि हाई कोर्ट से स्टे नहीं मिला तो सुप्रीम कोर्ट जाने के पहले हमको क्या करना है, अभी बेल ले लेते हैं और बेल के इस खेल में हम आगे भी इस्तेमाल करते रहेंगे इसका पॉलिटिकली।
मतलब पूरा माहौल बना रही है कांग्रेस पार्टी। बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
बिल्कुल, धन्यवाद।
तो चारों तरफ से कांग्रेस के युवराज फंस चुके हैं, जिससे बचना अब काफी मुश्किल है। देश पर 60 साल तक कांग्रेस के शासन में गांधी परिवार खुद को शाही परिवार मानने लगा था। उसको लगता था कि देश में उसके लिए अलग ही कानून होना चाहिए, पर ये वो भूल गए हैं कि देश की जनता ने उनकी करतूतों की वजह से सत्ता से बेदखल किया और कानून की नजर में सब बराबर है। निचली अदालत ने राहुल गांधी को माफी मांगने का अवसर भी दिया था, लेकिन शाही परिवार के घमंड में उन्होंने माफी मांगने से इनकार कर दिया। अब अगर उन्हें गुजरात हाईकोर्ट या सुप्रीम कोर्ट से 22 अप्रैल तक राहत नहीं मिलती है तो राहुल गांधी का जेल जाना बिल्कुल तय है। आप अपनी राय कमेंट करके जरूर लिखें। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।